हाई फ्रेंड्स वेल्कम टू मैजिक कुकिंग चैनल तो यहाँ पे मैंने पतला पोहा लिया है इसमें डाल दीजे पानी यहाँ पे मैंने दो से तिन गलास पानी डाला है इसे हमें धो लेना है इस पानी को निकाल लीजे फिर से हमें एक बार इसे धो लेना है अगर आपको पोहा मुलायम बनाना है तो पोहा को दो बार धोना ज़रूरी है इस पानी को निकाल लीजे इस पोहा में डाल दीजे आधा चम्मच हल्दी पाउडर स्वाधनूसार नमक कटा हुआ हरा धनिया हम इसे अभी मिक्स नहीं करना है हम इसे बाद में मिक्स करेंगे इसे साइड में रख दीजे ग्यास पर रख दीजे कडाई कडाई में डाले दो चम्मच तेल तेल गरम हो चुका है इसमें डाल दीजे मुंग फली मुंग फली को हमें मिडियम हीट पर फ्राय करना है तो मुंग फली अच्छे से फ्राय हो चुकिए इसे एक प्लेट में निकाल लिजी कड़ाय में मैंने थोड़ा सथ ज़्यादा तेल डाला था तो मैं दो तिन चम्मच तेल को निकाल लिया है अब इसमें डाल दीजें दो कटी हुई हरी मिर्च एक चम्मच जीरा एक चम्मच राई कड़ी पत्ता कटा हुआ लवसुन कटा हुआ लवसुन आप्शनल है आपचा हेटू डाल सकतो या फिर स्किप करे इसे अच्छी तरह से मिला लिजे मिर्च अच्छे से फ्राई हो चुकी है कटा हुआ प्याच हमें इस प्याच को 6-7 मिनीट टक मीडियम हिट पर पकाना है तो प्याच अच्छे से पक चुका है इसमें डाल दीजे बिगोय हुआ पोहा दोस्तो मेरा इंस्टाग्राम पेज भी वहाँ जाके भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो मेरे आइड़े है मैजिक मिनाक्षी पोहा को अच्छी तरह से मिला लिजे अब इसमें डाल दीजे फ्राई किये हुए मुंफली और इसे फिर से एक बार मिला लिजे तो पोहा को मैं अच्छी तरह से मिला लिया है इसे हमें धक्कन रखेर 6-7 मिनिट टक लोफ हीट पर पकाना है 7 मिनिट बार धक्कन को निकाल लिजे और इसे एक बार मिक्स करे तो सॉफ्ट मुलायम पोहा तयार है इसे गर्मा गर्म सरु करे दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करे शेर करे और चैनल को सब्सक्राइब करे थेंक्यू फर वाचिंग दिस वीडियो